जनपद में रात्री कर्फ्यू का पुलिस कड़ाई से पालन करवा रही है जिसके संबंध में स्पी सिटी सोनम कुमार ने बताये कि जनपद में रात्री कर्फ्यू का पालन करवाने के लिए 41 चेकिंग पॉइंट बनाये गए हैं जिस पुलिस कर्मियों की ड्यूटी लगाई गई है एस्पी सिटी ने दुकानदारों से अपील करते वे कहा कि साथ वजे के बाद अपनी दुकान को बंद कर दे जिससे की आठ वजे तक राती कर्फियू का पालन करवाया जा सके उन्होंने कहा कि शासन निर्देश दिया है कि दो दिन सापताहिक बंदी किया जाए इससे पहले सापताहिक बंदी पर नागरिकों ने उनका पालन किया था उम्मीद है कि आने वाले सापताहिक बंदी में भी लोग प्रशासन को सहीयोग देंगे इस संबन्द में गुरकूर्णी उससे बात करते वे स्पी सिटी सोनम कुमार ने कहा अजयोगा मुझी सापताहिक बंदी पर चुमार ने किसे बंदी ऊए आंगे सापताहिक बंदी किस्क बंदी वाले में आपके आपके अध्यों। कि लाई ब बुट, कि लाई को जो जो गर बुट कि रड़ले जो युट कि यो नना यह क्यों तुम्कियो अला है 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 यह क्यों ईटाशिकमलव कि यह किरवाये होजें शेशिदें यहिता नीधसर ब्रवी क्यों तुम्कियों, नाइक्यों अला है हंग भी साहले हमाने थिस समगाद स में पारीम हो एक लिटारी। जो हैं से फौड़ का कि दिरिभी में efficiently रचाओ टरिफ एक लिखाड़ जन्पद में कुल 41 चेकिंग पुएंट बना दियेंगे, पहले जो बनाये थे, कुछ से कुछ बढ़ाए गया है, और वहाँ ड्यूटिया भी बढ़ाई गई है, और सबसे अपील यह है कि लोग अपने दुकानों वगरों ऐसे बंद करें, कि आठ बहे तो अपने घर पे कि आठ बहे से पूरी तरह से लॉकडाउन रहे, और पूरी रात कर्फिय रहेगा, और इसके अलावा वीकेंड लॉकडाउन के भी निर्देश पाक्त हुए, वो भी हम लोग सक्ती से पालन कराएंगे, और जन्ता से, जैसे पिछली बार जन्ता ने बहुत ही अच्छी, बह हमारी बाहर नहीं निकले थे, हमारी इस बार भी हमी थे कि बाहर ना निकले, संकर्मन से खुद को भी बचाएंगे, और दूसरे को भी बचाएंगे